हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Quicker Study में। मैं कुमार बेस्ट। इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों आपके यहाँ पर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को कराऊंगा। दोस्तों ये आपका लूसेंट का पार्ट नंबर नौ है। इसके पहले दोस्तों आपको आठ पार्ट में बेहतरीन क्वेश्चन कराए जा चुके हैं। आज आप नौ नौ वाले पार्ट में देखेंगे दोस्तों आपके खास क्वेश्चन, इनको आप इत्मीनान से आप यहाँ पर देखेंगे। और शुरू करने के पहले छोटी सी एक दरख्वास्त करना चाहेंगे, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों अभी तक तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा दोस्तों हमारी वीडियो को प्रथम पाने के लिए, क्योंकि आपको रोज़ ही मिलते हैं नई नई वीडियो एग्जाम के आधार पर और आर्मी के आधार पर नए नए टॉपिक। तो आइए शुरू करते हैं दोस्तों, इतना से आप देखिएगा वीडियो को शुरू से लेके आखिरी तक। देखिए दोस्तों, आपको यहाँ पर क्वेश्चन कराया था पिछला पिछली वीडियो में, किसे सीमांत गांधी कहा जाता है, अर्थात किसका निक नेम सीमांत गांधी है, ये आपको बताया था दोस्तों खान अब्दुल गफ्फार खान। आज क्वेश्चन है आपका प्रथम वाला, विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? दोस्तों यहाँ पर द्वीप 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 मतलब आपका आइसलैंड दोस्तों। अब द्वीप किसे कहते हैं दोस्तों? यहाँ पर देखिए ऐसी जगह होती है जो चारों ओर से भूमि से घिरी होती है, लेकिन बीच में दोस्तों पानी होता है। एकदम दिए की तरह आप समझ सकते हैं, एक दिया जिस प्रकार से होता है, बीच में आपका तेल होता है, तो वैसे ही आपका चारों ओर से आपका ज़मीन हो गई, लेकिन बीच में आपका पानी होगा, तो इसे आप क्या बोलते हैं? द्वीप बोलते हैं। तो विश्व का सबसे बड़ा आपको द्वीप बताना है, तो ये आपका हो जाएगा दोस्तों ग्रीनलैंड। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? ये दोस्तों आपको मालूम होगा, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है। स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति यहाँ पर हो जाएंगे राजेंद्र प्रसाद। और प्रधानमंत्री की बात करें तो कौन हो जाएंगे? पंडित जवाहरलाल नेहरू। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, काली मिट्टी किस फसल के लिए सर्वाधिक उपयुक्त होती है? काली मिट्टी दोस्तों यहाँ पर देखिए कपास की खेती के लिए महत्वपूर्ण होती है, बहुत कॉमन क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, कौन सा विदेशी आक्रमणकारी कोहिनूर हीरा एवं मयूर सिंहासन को लूट कर ले गया? ये दोस्तों यहाँ पर देखिए नादिर शाह हो जाएगा। नादिर शाह दोस्तों जो एक बहुत बड़ा यहाँ पर पराक्रमी था, जो दोस्तों यहाँ पर देखिए पहले ये, ये क्या था, ये फारस का दोस्तों शाह था, लेकिन उसके बाद यहाँ पर देखिए ईरान का सम्राट बना था और इसने ईरानी सीमाओं से रूसी जो भी अतिक्रमण था दोस्तों उसको भी हटाया था, तो ये आपको मालूम होना चाहिए। और ये पहले एक नौकर था, लेकिन बाद में धीरे धीरे सम्राट बन गया था। तो यही दोस्तों कोहिनूर को और मयूर सिंहासन को स्वदेश ले गया था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, भारत में सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? दोस्तों यहाँ पर देखिए भारत में सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला अरावली पर्वत श्रृंखला हो जाएगी। ये दोस्तों यहाँ पर देखिए लगभग पाँच सौ से भी ऊपर की मिलियन वर्ष की दोस्तों यहाँ पर पुरानी पर्वत श्रृंखला है। और ये दोस्तों विश्व की, भारत की नहीं बल्कि विश्व की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला है। और ये दोस्तों आपकी राजस्थान में स्थित है। और यहाँ पर देखिए इसकी सर्वोत्तम कभी कभी आपका चोटी भी आता है कि सबसे ऊंची चोटी कौन सी वाली है इसकी, तो वो दोस्तों यहाँ पर देखिए इसकी ऊंची वाली चोटी हो जाएगी गुरु शिखर दोस्तों, जिसकी ऊंचाई सत्रह सौ बाईस मीटर लगभग हो जाएगी गुरु शिखर। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, धरती के तल का लगभग कितने प्रतिशत पानी है? ये दोस्तों आपको पता होगा दो तिहाई पानी, दो तिहाई से भी ज़्यादा होता है दोस्तों पानी पूरी पृथ्वी में, तो ये आपका लगभग इकहत्तर प्रतिशत दोस्तों आपका हो जाएगा, तो आपका सेवेंटी वन परसेंट में आप टिक कर देंगे। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा किस देश में लगी हुई है? दोस्तों यहाँ पर देखिए कौन से वाले देश में भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा लगी हुई है दोस्तों? ये आपकी हो जाएगी बांग्लादेश में। बांग्लादेश दोस्तों जो बंगाल से विभाजित हुआ था, तो ये आपका यहाँ पर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, हमारे सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है?
ग्रहों के आधार पर आपको कई क्वेश्चन बताए जा चुके हैं दोस्तों। सबसे बड़ा ग्रह जो हमारा होता है यहाँ पर देखिए सौरमंडल में आठ ग्रह हैं, इनमें से दोस्तों बृहस्पति जो आपका है, जुपिटर आपका है, सबसे बड़ा वाला हो जाएगा, तो आप जुपिटर में टिक कर देंगे। और छोटा वाला आपको बताया था दोस्तों बुध आपका सबसे छोटा होता है और नज़दीक भी दोस्तों सूर्य के वही होता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? अब यहाँ पर देखिए बिहार का शोक क्यों कहा जाता है पहले आपको मालूम होना चाहिए। कोसी नदी होती है दोस्तों, ये कोसी नदी यहाँ पर देखिए ऊपर से निकलती है, हिमालय से निकलती है, लेकिन ये बिहार में आने पर दोस्तों कोसी के नाम से जानी जाती है और ये बहुत ज़्यादा प्रलय करती है, वहाँ पर बहुत ज़्यादा नुकसान करती है बिहार में, तो इसीलिए इसे बिहार का शोक कहा जाता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, गैस सिलेंडरों में गैस लीकेज होने का पता लगाने के लिए गंधयुक्त कौन सी वाली गैस का इस्तेमाल किया जाता है? दोस्तों यहाँ पर देखिए गंधयुक्त जो पता लगाने के लिए दोस्तों लीकेज हो रही है या नहीं, तो इसके लिए कौन किस गंधरूपी पदार्थ का इस्तेमाल किया जाता है आपको बताना है। ये दोस्तों यहाँ पर देखिए इथाइल मरकैप्टन हो जाएगा दोस्तों। इथाइल मरकैप्टन का इस्तेमाल दोस्तों गंधयुक्त पदार्थ के रूप में किया जाता है, जिससे आपको मालूम हो जाएगा कि गैस आपकी लीकेज हो रही है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, वायुमंडल के सबसे अधिक किस प्रकार के कौन सी वाली गैस का प्रतिशत है दोस्तों? बहुत कॉमन क्वेश्चन है। हमारे एटमॉस्फेयर में दोस्तों सर्वाधिक गैस कौन सी वाली है? विभिन्न गैसें होती हैं जिनमें सर्वाधिक हो जाएगी दोस्तों नाइट्रोजन, जो आपके अठहत्तर प्रतिशत के लगभग यहाँ पर है। और यहाँ पर आपको पता होगा इक्कीस प्रतिशत दोस्तों ऑक्सीजन होती है, उसके बाद आपकी कार्बन डाइऑक्साइड होती है और कुछ प्रतिशत फिर आपका सभी गैसों का मिश्रण होता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, कोणार्क का सूर्य मंदिर किस प्रदेश में स्थित है? दोस्तों यहाँ पर देखिए कोणार्क के सूर्य मंदिर के बारे में पहले भी एक क्वेश्चन आपको बताया था। ये दोस्तों यहाँ पर देखिए विश्व के जो हमारी धरोहर है दोस्तों, विश्व की धरोहर के रूप में यूनेस्को ने इसे यहाँ पर रखा है, नामांकित किया है। और ये दोस्तों उड़ीसा में स्थित है और बहुत ही प्राचीनतम सूर्य का मंदिर, सूर्यदेव का मंदिर है दोस्तों। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, किस देश से अलग होकर वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश का निर्माण हुआ? बहुत कॉमन क्वेश्चन है दोस्तों। उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश आज़ाद हुआ था दोस्तों पाकिस्तान से अलग होके, तो आपका पाकिस्तान यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसमें दोस्तों भारत ने बहुत ज़्यादा यहाँ पर हेल्प की थी, मदद की थी दोस्तों, क्योंकि बांग्लादेश दोस्तों पहले भारत का ही हिस्सा था, आपको मालूम होगा, पाकिस्तान की तरह का, और बाद में ये विभाजित होने के बाद अलग हो गया था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, कंप्यूटर भाषा में डब्ल्यू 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 का अर्थ क्या होता है? दोस्तों यहाँ पर देखिए डब्ल्यू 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 का फुल फॉर्म आपको बताना है। ये आपका होता है दोस्तों वर्ल्ड वाइड वेब, और इसका मतलब क्या होता है दोस्तों वर्ल्ड वाइड वेब का? ये दोस्तों एक बहुत ज़्यादा सूचनाओं का यहाँ पर संग्रह है दोस्तों, एक, एक प्रकार से आप समुद्र लगा सकते हैं। और इससे दोस्तों आप इंटरनेट के माध्यम से जानकारियाँ को जानकारियाँ निकालते हैं और उसमें आप यहाँ पर वेबसाइट का इस्तेमाल करते हैं, यूआरएल पते का इस्तेमाल करते हैं, उसके आधार पर आपको जानकारी मिलती है। लेकिन यहाँ पर एक ये पूरा क्या है, जानकारियों का, इन्फॉर्मेशन का दोस्तों भंडार है, तो वर्ल्ड वाइड वेब आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, एक किलोबाइट जिससे आप के बी वैसे रिप्रेजेंट करते हैं, तो एक किलोबाइट में कितनी बाइट होती है? ये क्वेश्चन बार बार आता है दोस्तों। एक किलोबाइट में आपकी दस सौ चौबीस बाइट होती है। वैसे कभी आपका आता है दोस्तों मेगाबाइट में कितने कितने किलोबाइट होते हैं, तो वहाँ पर भी आपका दोस्तों दस सौ चौबीस के बी हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उन्नीस सौ उनतीस के ऐतिहासिक अधिवेशन का अध्यक्ष कौन था? दोस्तों यहाँ पर देखिए उन्नीस सौ उनतीस में एक लाहौर में अधिवेशन हुआ था दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का। इसके अध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू दोस्तों। और इसी अधिवेशन में आपको बताया गया है, इसी अधिवेशन में क्या तय हुआ था, संपूर्ण स्वराज्य प्राप्त करने की यहाँ पर ठानी गई थी, इसे पारित किया गया था और पूरे देश में दोस्तों ये आंदोलन चला था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, केंद्रीय असेंबली में बम फेंकने में भगत सिंह का साथी कौन था? दोस्तों यहाँ पर देखिए केंद्रीय असेंबली में बम फेंका गया था क्योंकि उनका कहना था कि बहनों को सुनाने के लिए आवाज़ कभी-कभी ऊंची करनी पड़ती है, तो इसी के आधार पर उन्होंने असेंबली में बम फेंका था। और इसमें यहाँ पर देखिए दोस्तों उनके साथी कौन थे, बटुकेश्वर दत्त थे दोस्तों, बटुकेश्वर दत्त थे और इन्होंने बम फेंका था और कोई नुकसान नहीं किया था, उनको केवल जगाने के लिए यहाँ पर ये काम किया था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, मुस्लिम लीग ने भारत विभाजन की मांग सबसे पहले कब की थी? दोस्तों यहाँ पर देखिए मुस्लिम लीग के बारे में आपको मालूम होगा, यह दोस्तों एक मुस्लिम राजनीतिक समूह था दोस्तों, संगठन था, जिसका यहाँ पर गठन लगभग उन्नीस सौ छह में हुआ था दोस्तों। और इसके प्रथम जो राष्ट्रपति थे वो आगा खां थे। इनका मकसद क्या था दोस्तों? इनका मकसद था कि मुस्लिम समुदाय को दबाया न जाए, उनको भी पूरा पूरा अधिकार मिले। तो इसी को उद्देश्य लेते हुए दोस्तों इन्होंने उन्नीस सौ छह में एक सभा बनाई थी, उसी को मुस्लिम लीग कहा जाता है। और इसने दोस्तों पहली बार आग्रह किया था उन्नीस सौ चालीस में विभाजन के लिए, अर्थात एक अलग मुस्लिम समुदाय या फिर आप कहें एक राष्ट्र बनाने के लिए। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, कॉमन कॉमनवेल पत्रिका का प्रकाशन किसने किया था? कॉमनवेल पत्रिका का प्रकाशन दोस्तों एनी बेसेंट ने किया था। और एनी बेसेंट का आपको मालूम होगा दोस्तों, एक बहुत ही यहाँ पर जागरूक महिला थी और अध्यापिका और दोस्तों प्रकाशक भी थी। तो इन्होंने दोस्तों यहाँ पर पत्रिका का प्रकाशन किया था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, किस एकमात्र भारतीय को अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार मिला है? एकमात्र भारतीय को नोबेल पुरस्कार आपको बताना है दोस्तों अर्थशास्त्र के क्षेत्र में, ये अमर्त्य सेन हो जाएंगे, तो अमर्त्य सेन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, अठारह सौ छप्पन में विधवा पुनर्विवाह कानून किसके द्वारा, किनके प्रयासों के द्वारा पारित हुआ? दोस्तों यहाँ पर देखिए अठारह सौ सत्तावन में विधवा पुनर्विवाह कानून पारित हुआ था। इससे पहले विधवाओं को पुनर्विवाह करने की अनुमति नहीं थी, जो एक सामाजिक रूप से एक कुरीति थी, दो, थी दोस्तों, एक बुरी प्रथा थी कि उनके साथ इस तरह का व्यवहार होता था। तो इसके प्रति दोस्तों यहाँ पर देखिए ईश्वर चंद्र विद्यासागर जी ने यह काम किया था। उन्होंने दोस्तों यहाँ पर देखिए लोक मान्यता प्राप्त करके लोकमत को पारित, पहले शुरुआत में लोकमत को पारित किया, मतलब लोकमत लोगों की सहमति के अनुसार एक मत लिया और उसको दोस्तों आगे बढ़ाते हुए सरकार से दरखास्त करके एक कानून लाए जो विधवा पुनर्विवाह के आधार पर जाना जाता है। तो अठारह सौ छप्पन में पारित हुआ और इसके लिए दोस्तों इनको बहुत याद किया जाता है। और ये बंगाल के थे दोस्तों, बंगाल के एक लेखक कह सकते हैं आप, प्रकाशक भी कह सकते हैं आप, अध्यापक भी कह सकते हैं आप, और ख़ासतौर पर दोस्तों एक संस्कृत भाषा के महान ज्ञाता थे और इसी के आधार पर इनका नाम विद्या का सागर भी रखा गया था। तो ये आपको मालूम होना चाहिए। और दोस्तों यहाँ पर देखिए दो हज़ार चार के सर्वेक्षण में ये पाया गया कि सब, सबसे जो प्रसिद्ध बंगाली थे उनके आधार पर दोस्तों इनको चुना गया था, इनको लोगों ने पसंद किया था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, लॉर्ड कैनिंग ने नवंबर अठारह सौ अट्ठावन में कहाँ आयोजित दरबार में भारत भारत में क्राउन के शासन की घोषणा की थी? लॉर्ड केनिंग दोस्तों आपको मालूम होगा लॉर्ड केनिंग के बारे में। लॉर्ड केनिंग ने नवंबर अठारह सौ अट्ठावन में यहाँ पर कौन से वाले दरबार में क्राउन शासन की घोषणा की थी? ये दोस्तों इलाहाबाद के आयोजित दरबार में की थी। पहले यहाँ पर दोस्तों एक गवर्नर जनरल थे, बाद में दोस्तों ये प्रथम भारत के प्रथम वायसराय बने। तो ये क्वेश्चन आपका याद रखेंगे आप, प्रथम वायसराय के रूप में बने थे। अगला आपका क्वेश्चन दिखाई देता है दोस्तों, लॉर्ड वेलेस्ली के साथ में सबसे पहले सहायक संधि किस राज्य के शासक ने की थी? अब दोस्तों यहाँ पर देखिए एक सहायक संधि के रूप में यहाँ पर ला, लॉर्ड वेलेस्ली के द्वारा दोस्तों एक मुहिम शुरू की गई थी, जो क्या थी दोस्तों, ये सहायता देते थे और उसके नाम पर राज्यों के साथ में जोड़ते थे। तो इसके आधार पर प्रथम जो यहाँ पर देखिए संधि की थी, मतलब मित्रता की थी दोस्तों, वो हैदराबाद के निज़ाम ने की थी दोस्तों। उसके बाद कई राज्यों ने यहाँ पर की थी, जो सबसे बड़ा मूर्खता का काम था। ये दोस्तों यहाँ पर देखिए सत्रह सौ अट्ठानबे में हैदराबाद के निज़ाम ने की थी। उसके बाद दोस्तों अठारह सौ पाँच तक दोस्तों ये मुहिम जारी की जारी की गई थी और इसके आधार पर कई राज्यों ने दोस्तों इनकी संधि प्राप्त कर ली थी। तो ये बहुत बड़ी मुहिम थी। इसी के आधार पर दोस्तों शुरुआत में अंग्रेज़ों ने यहाँ पर भारत में अपनी अपने राज्य को फैलाने के लिए कार्य शुरू कर दिया था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, भारत की सर्वाधिक बड़ी जनजाति कौन सी है? दोस्तों यहाँ पर देखिए सर्वाधिक बड़ी जनजाति जो है ये आपकी गोंडा हो जाएगी, गोंड हो जाएगी दोस्तों। तो गोंड आपका सबसे बड़ी जनजाति जो दोस्तों यहाँ पर बिना आवाज़ के रहते हैं, आपने देखा होगा, घुमंतु प्रकार के लोग होते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? दोस्तों यहाँ पर देखिए अभी हमने एनी बेसेंट के बारे में पढ़ा था, जो जो एक पत्रिका की प्रकाशक के रूप में हमने पढ़ा था। तो वहीं दोस्तों प्रथम यहाँ पर देखिए कांग्रेस की अध्यक्षा बनी थी दोस्तों। ये दोस्तों यहाँ पर देखिए उन्नीस सौ सत्रह में दोस्तों अध्यक्षा बनी थी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की दोस्तों, और इनका अभी आपने देखा था कॉमनवेल्थ पत्रिका की प्रकाशक भी रही है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, शहीद आजम के नाम से किसे जाना जाता है? पहले दोस्तों आपको आजम का मतलब पता होना चाहिए। आजम का मतलब होता है दोस्तों पराक्रमी और महान, अर्थात शहीद आजम मतलब जो पराक्रमी था, महान था, किसे जाना जाता है? ये दोस्तों यहाँ पर देखिए भगत सिंह जी को जाना जाता है, उनके महान पराक्रम के लिए दोस्तों, उनके बलिदान के लिए, तो भगत सिंह आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, किस योजना के फलस्वरूप भारत का विभाजन हुआ? दोस्तों यहाँ पर देखिए भारत का विभाजन एक योजना के तहत हुआ था दोस्तों, एक योजना थी जिसके तहत भारत का विभाजन पाकिस्तान के रूप में हुआ था और पंजाब और सभी को यहाँ पर मिला दिया गया था प्रांतों को, पंजाब और बंगाल के। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों ये आपका माउंटबेटन योजना के फलस्वरूप हुआ था। इस योजना में क्या था दोस्तों, भारत और पाकिस्तान का विभाजन था, उसके बाद में यहाँ पर बंगाल का विभाजन था दोस्तों, और उसके बाद में पंजाब प्रांत का भी विभाजन था, जिनको अलग अलग देशों में बांट दिया गया। और उसके बाद ये भी कहा गया था कि जो भी प्रांत शामिल होना चाहते हैं भारत में या फिर पाकिस्तान में, वो शामिल होने के बाद अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर सकते हैं। तो इसके अंदर कुछ चीज़ें थीं तो उनको आप पढ़ सकते हैं अलग से। तो यही उसके अंदर मुख्य रूप से यहाँ पर था। तो माउंटबेटन की योजना थी दोस्तों ये। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, जनरल डायर, जो दोस्तों यहाँ पर देखिए जालियांवाला बाग हत्याकांड से जुड़ा हुआ है कि हत्या किसने की है?
ये क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर देखिए थोड़ा सा मिसप्रिंट है, क्योंकि यहाँ पर देखिए एक जनरल डायर था, एक ओ डायर था, तो दोनों में कन्फ्यूज़न यहाँ पर रहता है बहुत बार। तो ओ डायर की दोस्तों हत्या की थी उधम सिंह ने दोस्तों। दोस्तों यहाँ पर देखिए उधम सिंह जो आपने उत्तराखंड राज्य के एक ज़िले के नाम के रूप में भी सुना होगा, वही उधम सिंह है। लेकिन ये दोस्तों यहाँ पर देखिए इन्होंने लंदन में जाके 1940 में हत्या की थी दोस्तों ओ डायर की। लेकिन जो ये जनरल डायर है, जो जालियांवाला बाग हत्याकांड के लिए जिम्मेदार है दोस्तों, जिसने गोलियां चलवाई थी, वो जनरल डायर अलग है। उसकी मृत्यु हो गई थी 1927 में, बहुत ज़्यादा बीमारियों से या फिर अलग अलग प्रकार के उसके पक्ष के द्वारा कुछ वार किया गया था, तो उसके तहत उसकी मृत्यु हुई थी। तो ये आपको पता होना चाहिए, ये ओ डायर है यहाँ पर। और ओ डायर दोस्तों एक अंग्रेजी प्रशासक था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, बंगाल का विभाजन कब और कैसे किसके द्वारा कराया गया था? दोस्तों यहाँ पर देखिए बंगाल विभाजन की जो प्रथम घोषणा की गई थी दोस्तों 1905 में की गई थी और एक गवर्नर लॉर्ड कर्जन के द्वारा की गई थी, 1905 में की गई थी। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए विभा विभाजन की प्रक्रिया का मुख्य उद्देश्य वही था दोस्तों कि भारत में फूट डालें और उसके बाद अलग अलग टुकड़ों पर राज करें, तो एकता को भंग करने का एक उद्देश्य था। दोस्तों यहाँ पर देखिए बंगाल विभाजन की घोषणा के बाद बहुत ज़्यादा यहाँ पर आंदोलन चले, जो दोस्तों 1905 से लेकर 1911 तक लगभग चले। और 1911 में दोस्तों पूर्वी और पश्चिमी प्रांतों को एक कर दिया गया और 1912 में ही दोस्तों कोलकाता से राजधानी को शिफ्ट करके दिल्ली कर दिया गया था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, भारत में कुल कितने उच्च उच्च न्यायालय हैं? यहाँ पर देखिए दोस्तों थोड़ा सा मिसप्रिंट है क्योंकि ये पहले की जानकारी है, लेकिन अभी हाल ही में दोस्तों पच्चीसवां आपका क्या बन गया, उच्च न्यायालय बन गया। अभी टोटल अभी अभी दोस्तों कुल संख्या यहाँ पर वर्तमान में पच्चीस उच्च न्यायालयों की हो जाएगी, जो अभी अमरावती में बना है दोस्तों, आंध्र प्रदेश अमरावती में दोस्तों पच्चीसवां उच्च न्यायालय बना है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, प्रथम लोकसभा का अध्यक्ष कौन था? लोक लोकसभा का अध्यक्ष दोस्तों जो संसद की निम्न सदन कहलाती है, उसका अध्यक्ष जो होता है दोस्तों वही आपका लोकसभा अध्यक्ष कहलाता है। ये दोस्तों यहाँ पर देखिए जीवी मावलंकर दोस्तों प्रथम अध्यक्ष के रूप में थे दोस्तों लोकसभा के, तो ये आपको पता होना चाहिए। और लोकसभा का अध्यक्ष दोस्तों यहाँ पर देखिए वहाँ संसद में ही चुना जाता है, संसद का जो मेंबर होता है, सदस्य होता है दोस्तों, उसे चुना जाता है। चुनने के बाद दोस्तों उसे राजनीतिक दल से इस्तीफा देने को कहा जाता है ताकि वो न्याय कर सके सभी के साथ में समान रूप से। तो ये आपका यहाँ पर अभी वर्तमान में कौन है दोस्तों? वर्तमान में श्री ओम बिरला जी हैं। देखिए अभी सत्रहवीं लोकसभा अध्यक्ष दोस्तों बने हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया? दोस्तों यहाँ पर देखिए सर्वप्रथम शुरुआत में दोस्तों सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी अध्यक्ष के रूप में चुना गया था, लेकिन बाद में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बने और एक प्रारूप समिति के अध्यक्ष आपको मालूम होगा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। तो ये दोस्तों अस्थायी के रूप में जो होंगे वो सच्चिदानंद सिन्हा हो जाएंगे, जो स्थायी के रूप में थे वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए नृत्यों के आधार पर क्वेश्चन है दोस्तों, कुचिपुड़ी नृत्य कहाँ का मुख्य नृत्य है? ये आपका आंध्र प्रदेश का हो जाएगा। वैसे ही मोहिनीअट्टम कहाँ का है? ये दोस्तों केरला का है। वैसे ही आपका भरतनाट्यम कहाँ का है? भरतनाट्यम नृत्य दोस्तों ये आपका तमिलनाडु का है। और वैसे ही आपका कथकली कहाँ का है? केरला का।
अब दोस्तों यहाँ पर देखिए जो है नृत्य आप, आपके होते हैं, डांस होते हैं दोस्तों, फोक डांस होते हैं, ये आपके दोस्तों क्लासिकल भी होते हैं, फोक भी होते हैं, मतलब शास्त्रीय और लोक दोनों प्रकार के होते हैं। जो लोक दोस्तों लोक के कारण वहाँ से पैदा हुए हैं वो आपके लोक नृत्य कहलाते हैं, जो शास्त्रीय के आधार पर पैदा हुए हैं वो शास्त्रीय कहलाते हैं। तो दोनों ही आपको पता होने चाहिए। तो ये है दोस्तों आपके महत्वपूर्ण क्वेश्चन, उम्मीद आपको अच्छे लगे होंगे और भी इस प्रकार के क्वेश्चन को लगातार आपको बताते रहेंगे दोस्तों, हमारे साथ भी बने रहेगा आगे की वीडियो में भी। ओके, thanks, जय हिंद, जय भारत।